आलू बैंगन के साथ इमली के पत्तों की सबजी आलू बैंगन के साथ इमली पत्तों की सबजी बनाने की पिधी एक कडाही में तेल गर्म कर ले और अब डाले राई जब यह फूटने लगे इसमें साबत लाल मिर्च, जीरा, चना दाल, उड़त दाल, कड़ी पत्ता, बैंगन के टुकड़े, थोड़ी हल्दी, बारिक कटे लहसन, बारिक कटे प्यास डाल कर अच्छे से मिलाएं अब इसके बाद उगले हुए आलूस के ऐसे लंबे टुकड़े, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और कच्चा खोपरा डाल कर दो मिनट मिलाने के बाद स्वादानुसार नमक, बारिक कटे इमली के कोमल पत्ते डाल कर अच्छे से इसे टौस कर ले आकरी में हरा धनिया डाल कर गार्निशिंग के बाद बस श्वादिस आलू बेंगन के साथ इमली के पत्तों की सबजी तैयार है चपाती के साथ खाने के लिए